नमस्कार, आप देख रहे हैं देश का लोकप्रिय और विश्वसनीय चैनल। मैं हूँ आपके साथ मुस्कान अजमानी। रुक करते हैं छत्तीसगढ़ की बड़ी खबरों की ओर। छत्तीसगढ़ में बस्तर सांसद दीपक बैज ने गीदम कुम्हारपारा में चार नौ दशमलव नौ तीन लाख की लागत से ह्यूम पाइप पुलिया निर्माण का भूमि पूजन किया है। बताया जा रहा है कि लंबे समय से घोटपाल को गोदाम से जोड़ने वाले मार्ग पर पुलिया निर्माण की मांग की जा रही थी। वहीं सांसद ने कहा कि तुरंत ही कार्य शुरू करने के निर्देश दिए गए हैं और उम्मीद है कि दो महीने के अंदर ये पुलिया अस्तित्व में आ जाएगी। तो वहीं छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा में बीते तीन दिनों से अपनी आठ सूत्रीय मांगों को लेकर पटवारियों का धरना प्रदर्शन लगातार जारी है, जहाँ संघ के सदस्य किशोर दीवान ने बताया कि 9 प्रतिशत हमारी मांग सरकार की योजनाओं को धरातल पर लाने के लिए संसाधन उपलब्ध कराने का है। तो साथ ही राजस्व पटवारियों ने कहा कि प्रमोशन की विसंगति भी प्रमुख है। वन विभाग के हमारे रैंक के कर्मी रेंजर तक प्रमोट हो जाते हैं, वहीं अधिकतर पटवारी सेवानिवृत्त होने तक प्रमोशन नहीं मिल पाते हैं। खबर जगदलपुर से है, जहाँ कलेक्टर विजय दयाराम ने बस्तानार विकास खंड के ग्राम लालगुड़ा के राउतपारा में पेड़ की छांव में चौपाल लगाया और चौपाल में डीएम ने ग्रामीणों से गाँव की समस्याओं और योजनाओं के बारे में जमीनी हकीकत का जायजा लेने का भी प्रयास किया है। साथ ही डीएम ने स्थानीय बोली और अपने गृह प्रदेश कर्नाटक के बोली के मध्य समानता को बताते हुए ग्रामीणों से सीधे संवाद किया। साथ ही उन्होंने ग्रामीणों के साथ जमीन पर बैठकर उनकी समस्या और मांगों पर चर्चा भी की है। खबर दंतेवाड़ा से है, जहाँ दंतेवाड़ा के बस्तर में सांसद दीपक बैज ने अरनपुर में शहीद सिविलियन धनी राम यादव के घर पहुंचकर उनके परिजनों से मुलाकात की है। साथ ही उन्होंने शहीद परिवार के प्रति प्रदेश के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के संवेदनशील होने और सरकारी नौकरी के अलावा पांच लाख रुपए की मदद देने की बात कही है। वहीं उन्होंने परिजनों को सांत्वना भी व्यक्त की है। छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा में 26 अप्रैल को अरनपुर के आगे पेडका चौक के पास माओवादी द्वारा पुलिस वाहन में आईईडी ब्लास्ट कर क्षतिग्रस्त किया गया था, जिसमें मौके पर ही दंतेवाड़ा पुलिस के 10 सुरक्षा कर्मी और एक वाहन चालक शहीद हो गए थे। वहीं इस मामले में पुलिस ने 8 अन्य माओवादियों को गिरफ्तार किया है और अब तक कुल 17 आरोपियों को गिरफ्तार भी किया जा चुका है।
खबर दंतेवाड़ा से है, जहाँ एनएमडीसी बचेली और नगरपालिका के क्षेत्र से जुड़ा एक गाँव जो मांझीपारा के नाम से जाना जाता है, लेकिन इस गाँव में शुद्ध पानी की व्यवस्था आजादी के इतने साल बाद भी नहीं हो पाई है। जहाँ मांझापारी के ग्रामीणों का कहना है कि मांझीपारा में पानी की दिक्कत सालों से है, लेकिन हमारी समस्या को सुनने के लिए ना एएमडीसी के अधिकारी आते हैं, ना जनप्रतिनिधि और ना ही नगर पालिका से हमारी सुनवाई होती है, जिससे हम ग्रामीणों को हैंडपंप और एनएमडीसी का लाल पानी पीना पड़ता है। खबर छत्तीसगढ़ के जगदलपुर से है, जहाँ डीएम विजय दयाराम ने कोडेनार और रीपा के बिक्री के लिए निर्देश दिए हैं और उन्होंने कोडनार के साप्ताहिक बाजार को व्यवस्थित करते हुए बाजार में रीपा के उत्पाद बिक्री के लिए शेड भी बनाने के निर्देश दिए। साथ ही रीपा के लिए किए जा रहे निर्माण कार्यों को जल्द पूरा करने और परिसर के चारों तरफ से फेंसिंग करने की भी निर्देश दिए हैं। छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग द्वारा परीक्षा परिणाम जारी होने के बाद परीक्षार्थियों द्वारा मिले भगत और भाई भतीजावाद का आरोप तक लगाया गया है। आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय परिषद के सदस्य तरुणा साबे ने प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से कहा कि छत्तीसगढ़ में भाजपा और कांग्रेस द्वारा छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग को ईमानदार अधिकारी देने वाली संस्था के बदले भ्रष्टाचार का ही केंद्र बना दिया गया है, जिस कारण योग्य युवा राज्य प्रशासनिक सेवा तक नहीं पहुँच पाते हैं। बातचीत के दौरान अनेकों युवाओं ने पीएससी के वर्तमान चेयरमैन की जो कार्य प्रणाली है उस पर भी सवाल उठाए हैं।
भाजपा और कांग्रेस के द्वारा छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग जैसे प्रशासनिक अधिकारी देने वाली संस्था के ऊपर इस प्रकार का आरोप लगना बहुत ही शर्मनाक बात है, क्योंकि इन्होंने इस आयोग को भ्रष्टाचार का अड्डा बना लिया है और यहाँ पे बड़े-बड़े रसूखदार अधिकारियों और नेताओं के बच्चों को लाभ पहुँचाने के लिए यहाँ के युवाओं की जो योग्यता है उसको दरकिनार किया जा रहा है।
खबर जगदलपुर से है, जहाँ डीएम विजय दयाराम ने जब बड़े किलेपाल स्थित सामुदायिक केंद्र में पहुँचे तो कलेक्टर विजय दयाराम ने बड़े किलापाल के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में संचालित पोषण पुनर्वास केंद्र में बच्ची जलेंद्री को गोद लेकर दुलारा और अपने हाथों से बिस्किट भी खिलाया। साथ ही उन्होंने बच्ची की मां को बच्ची का वजन बढ़ने तक अस्पताल में दी जा रही स्वास्थ्य सुविधाओं का लाभ भी लेने की अपील की है और बच्ची की मां को विधवा पेंशन दिलवाने के भी निर्देश दिए हैं।
जगदलपुर में बीते कुछ दिनों से जिम के सामान की खरीदी को लेकर समाचार पत्र और सोशल मीडिया के माध्यम से भाजपा के साथ आम आदमी पार्टी के द्वारा विधायक चित्रकोट राजमन बेंजाम पर लगाए जा रहे सारे आरोप बेबुनियाद और झूठे हैं। वहीं विधायक राजमन बेंजाम के निवास में छात्रावास के जिम का कोई भी सामान नहीं मौजूद है।
विगत कुछ समय से जिम सामान को लेकर बीजेपी, आम आदमी पार्टी, जोगी कांग्रेस एवं संयुक्त मोर्चा के द्वारा चित्रकूट विधायक राजमन बेंजाम के ऊपर गलत आरोप लगा रहे हैं कि जिम सामान अपने निजी आवास में स्थापना किया गया जो सरासर गलत है। ये पूरी जिम सामान पोस्ट मैट्रिक बालक छात्रावास बास्तानार में 2020 में ही इसकी स्थापना हो गई है, जिस जिम के उपयोग से वहाँ के रहने वाले छात्रावास के बालक इस जिम का उपयोग कर रहे हैं। और साथ ही साथ क्षेत्र में लोकप्रिय विधायक होने के साथ साथ इस क्षेत्र के विकास के लगातार काम कर रहे हैं।
आज बास्तानार कांग्रेस कमेटी द्वारा प्रेस वार्ता किया जा रहा है, जो कि हमारे यहाँ के स्थानीय विधायक माननीय श्री राजमन बेंजाम जी के ये बीजेपी के के लोगों के द्वारा हाट बाजारों में जा जा जाकर जिम सामग्री अपने अपने कार्यालय में रखने का आरोप लगा लगा रहे हैं, जो कि सरासर गलत है। और यहाँ के जो हमारे माननीय विधायक महोदय जी हैं, ये पहला ऐसा विधायक हैं जो हर जगह जा जाकर हर घर तक भी पहुँचते हैं और हर पारा टोला में जाकर अपने लोगों को मिल रहे हैं। इसको इन बीजेपी के लोगों को सहन नहीं हो रहा है, इसीलिए इन पर आरोप लगाया जा रहा है और इनके पास इसके सिवाय कोई और मुद्दा नहीं है।
छत्तीसगढ़ में दंतेवाड़ा के बारसूर थाना क्षेत्र के कौशलनार गाँव में माओवादियों ने तेंदुपत्ता फड़ में आगजनी की है, जिससे तेंदुपत्ता की तीन से चार सौ बोरियाँ जलकर राख हो गई है। साथ ही माओवादियों ने आगजनी कर इलाके में बोनर पेस्टर पेस बैनर पोस्टर तक चस्पा कर दिए हैं, जिससे पूरे क्षेत्र में दहशत का माहौल है। बताया जा रहा है कि ठेकेदार द्वारा तेंदुपत्ता की खरीदारी कौशलनार और मूचनार के बीच इंद्रावती नदी के किनारे रखा गया था, जिसे माओवादियों ने आग के हवाले कर दिया है।
खबर बस्तर से है, जहाँ संभाग मुख्यालय जगदलपुर में भीषण गर्मी से तापमान 45 डिग्री के करीब पहुँच चुका था, जहाँ दोपहर बाद मौसम का मिजाज बदलने के बाद बस्तर अंचल में आंधी तूफान और ओले के साथ बारिश से लोगों को गर्मी से राहत मिली है और बारिश होने के कारण तापमान में भारी गिरावट भी देखने को मिली। साथ ही तेज हवाओं से कई पेड़ और बिजली के तार भी टूट गए हैं, जिससे सड़कों पर आवागमन प्रभावित हुआ है। इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए प्राइम टीवी के साथ।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।